नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। एंड गाइस, आज थोड़ी सी प्रॉब्लम है, आ, मेरे गले में काफ़ी ज़्यादा दर्द है। सो हो सकता है कि बीच में थोड़ा सा आपको रुकावट देखने को मिले, सो थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिएगा। एंड जो भी आज के क्वेश्चंस हैं, मैथ सेक्शन हम लास्ट में करेंगे क्योंकि उनके लिए थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा। एंड अभी मेरी कंडीशन है नहीं उतनी, सो इसीलिए आज हम आपके साथ जो फिजिक्स सेक्शन है उसको कवर करेंगे एंड जो हमारे पास जीके पोर्शन है उसको कवर करेंगे। Okay, I hope if you don't mind. So जो हमारे पास 61 क्वेश्चन है। एंड गाइस एक और बात, जो यहाँ पे न्यूमेरिकल्स हैं काफ़ी ज़्यादा लेंथी हैं, तो जो शॉर्ट न्यूमेरिकल्स हैं वो हम यहाँ पे आपको करवा देंगे, बट जो लेंथी लेंथी आपके पास न्यूमेरिकल्स आएंगे उनको हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। ओके, या फिर जब हमारा थ्योरेटिकल पोर्शन आएगा उसमें उनको डिस्कस करेंगे। सो 61 क्वेश्चन है हमारे पास। Maximum value of current from AC source of 50 hertz is 5 ampere. The time taken by current to grow from 0 to 2.5 ampere. तो यहाँ पे आपके पास बताया गया है कि आपके पास एक एसी सोर्स है जिसकी जो मैक्सिमम वैल्यू है वो है 50 हर्ट्ज़ और 5 एम्पियर के ऊपर। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कितना टाइम लगेगा उसे 0 से 2.5 एम्पियर तक आने के लिए। ओके, सो अगर हम इस क्वेश्चन को थोड़ा सा डिटेल में देखेंगे तो हमारे पास जो करंट की वैल्यू है वो होती है I is equal to I max sine W T. Okay, omega T आप कह सकते हैं। सो जो डब्लू है आपके पास वो आपके पास पावर है, कितनी पावर है उसकी, एंड टी आपके पास टाइम पीरियड है जो हमें निकालना है, एंड I की वैल्यू यहाँ पे आपके पास गिवन है 5 एम्पियर है आपके पास। ओके, आपको निकालना है कि 2.5 के ऊपर वो कितना होगा, यानी वो हाफ के ऊपर कितना होगा आपके पास। ओके, तो इसमें हम इन सारी वैल्यूज़ को डालेंगे तो हमारे पास बनेगा 2.5 जो हमें निकालना है is equal to 5 sine fifty T. Okay, तो जब मैं इस क्वेश्चन को रीअरेंज करूँगा तो हमारे पास t is equal to one eighty upon three zero zero आएगा। ओके, आप इस क्वेश्चन को रीअरेंज कर सकते हैं। सो हमारे पास जो इसका आंसर बनता है वो बनता है point six. Okay, so A जो है इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, dolphin, bat, bats and porpoise produce which type of waves. तो बैट्स आपको पता है अल्ट्रासोनिक प्रोड्यूस करती है। ओके, सो ए जो है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है हमारे पास, in the inner ear the pressure vibration are turn into electrical signal, why. वो आपके पास किससे चेंज होते हैं, वो हमारे पास चेंज होते हैं। सो, यहाँ पे जो हमारे पास राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है हमारे पास, आपको यहाँ पे बतानी है Maxwell equation so that magnetic polar always exist in pair. तो हमारे पास इक्वेशन होती है integration B dot D S. Okay, तो ये तो जब हम थ्योरी करेंगे तभी आपको समझ में आएगा कि आखिरकार ये है क्या। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास which type of या which type of energy is store in capacitance. तो जो आपके पास कैपेसिटर होते हैं उनमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी स्टोर होती है। नेक्स्ट है हमारे पास the focal length of equivalent lens. आपके पास दो इक्विवेलेंट लेंस है जिनकी फोकल लेंथ कितनी है आपके पास F one and F two, separated by a distance. तो उनको डिस्टेंस से सेपरेट किया गया है। तो हमें पता है फोकस लेंथ को आप निकाल सकते हैं वन अपॉन एफ, ओके करके is equal to one upon U minus one upon V, जो आपके पास लेंस फार्मूला हो जाएगा माइनस, ओके माइनस साइन उनके बीच में आएगा। सो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो हमारे पास ये जो है इसका राइट आंसर आता है। नेक्स्ट है हमारे पास the phenomena of polarization of light indicate that. तो ये आपके पास इंडिकेट करता है ट्रांसवर्सल वेव को। यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि स्टॉपिंग पोटेंशियल किसका मिनिमम होगा। तो गाइज यहाँ पे जो स्टॉपिंग पोटेंशियल है आपके पास वो रेड लाइट का मिनिमम है। ये आपके पास जो स्टॉपिंग पोटेंशियल है वो आपके पास डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है वेवलेंथ के ऊपर। जिसकी वेवलेंथ ज़्यादा होती है उसका स्टॉपिंग पोटेंशियल कम होता है। नेक्स्ट है हमारे पास which of the following spectra या spectral series in hydrogen atom give spectral line of four eight six zero angstrom. तो ये आपके पास बाल्मर सीरीज को रिप्रेजेंट करता है। नेक्स्ट आपके पास वैल्यूज़ है potential energy, kinetic energy, total energy of electron in the fourth orbit of hydrogen atom are respect. तो आप देख सकते हैं इस टाइम जो है काफ़ी डीप क्वेश्चंस पूछे गए थे। ओके, इन सभी को हम स्टडी करेंगे जब हमारा जो फिजिक्स सेक्शन है वो शुरू होगा। नेक्स्ट है हमारे पास which of the following can not be detected by electric and magnetic field. तो इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड में जो न्यूट्रल मॉलिक्यूल हैं वो नहीं आते हैं, यानी गामा रेज।
नेक्स्ट है हमारे पास which of the following is the nuclear reactor setup in India in 1956। तो 1956 में हमारे पास हाँ सीरस। ओके, नेक्स्ट है तो आपको यहाँ पे रेशियो बतानी है। तो गाइस यहाँ पे थोड़ा सा काफ़ी लेंथी क्वेश्चन होगा, आपको यहाँ पे law of conservation of mass लगाना पड़ेगा। हाँ, तो आप देख सकते हैं हाइड्रोजन से, सॉरी यहाँ पे केवल रेशियो पूछी गई है, लॉ यहाँ पे आपको लगाना पड़ेगा law of conservation of mass. तो ये तो डायरेक्ट क्वेश्चन है आपके पास, यहाँ पे पूछा गया रेशियो ऑफ न्यूक्लिक रेडियाई। तो इसका साइज़ तो वैसे ही छोटा है, इसका साइज़ काफ़ी ज़्यादा है, तो इनका जो आपके पास रेशियो आती है वन इस टू थ्री होगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो यहाँ पे हम फार्मूला लगाते हैं। हाँ, आपको पता है जो हमारे पास अल्फ़ा पार्टिकल है, बीटा पार्टिकल है, तो बीटा रिप्रेजेंट करेंगे आपके पास हाँ, जो हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स होंगे, एंड अल्फ़ा पार्टिकल प्रोटॉन्स को रिप्रेजेंट करेंगे। Okay, so first of all एक बात नोट कर लीजिए, अगर वन अल्फ़ा पार्टिकल निकलता है सो वहाँ पे फोर मास जो है कम होता है। ओके, एंड अगर वन बीटा पार्टिकल निकलता है तो वहाँ पे टू एटॉमिक नंबर कम होते हैं। ओके, तो काफ़ी लेंथी क्वेश्चन है ये, तो इसको भी हम बाद में करेंगे। ओके, तो मैं थोड़ा सा आपको आइडिया दे देता हूँ। जैसे हमारे पास 86 है, 84 है, तो 86 is equal to 84 plus है क्या, एटॉमिक नंबर है, यानी यहाँ से बीटा पार्टिकल आपके पास गया है। Okay, so this will be equal to plus, अब बीटा पार्टिकल को हम रिप्रेजेंट करेंगे एक्स टू कितने नंबर गए हैं, प्लस एच ई फोर क्योंकि हीलियम का फोर एटॉमिक मास है, plus Y minus electron. Okay, अभी ये टर्म आपको समझ नहीं आएगी क्योंकि काफ़ी डीप है, इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि हम बाद में इसको स्टडी करेंगे। ओके, अभी केवल आप इसका आंसर देख लीजिए, इसका आंसर आपके पास बी होगा। नेक्स्ट है हमारे पास, तो आपके पास यहाँ पे बताना है आपको कि डायोड इज़ रिवर्स बायस, कि रिवर्स बायस में कौन सी डायोड आपके पास प्रेजेंट है, तो वो ये रही। ओके, नेक्स्ट है आपके पास ट्विंकलिंग ऑफ स्टार। तो ट्विंकलिंग ऑफ स्टार जो है आपके पास रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट का पार्ट है। सेवेंटी सेवन है हमारे पास। तो इसमें आपको दिया गया है कि एक कार है जिसने हाफ डिस्टेंस जो है या वन अपॉइंट थ्री डिस्टेंस जो है जो ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ट्रैवल किया है and two upon three sixty kilometre per hour से ट्रैवल किया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं तकरीबन आपके पास टोटल डिस्टेंस कितना होगा, यानी तीन थ्री आप मान सकते हैं, वैल्यू हमें पता नहीं है, तो हम मान लेंगे कि टोटल डिस्टेंस थ्री एक्स है हमारे पास। ओके, Three x total distance हो गया हमारे पास। अब फर्स्ट कंडीशन को देखेंगे तो टाइम टेकन फॉर फर्स्ट कितना आएगा आपके पास, फर्स्ट के लिए टाइम टेकन आएगा x upon twenty and second के लिए हमारे पास आएगा two x upon sixty. Okay, this will be equal to x upon thirty. तो ये सेकंड के लिए हो गया। सो इसको रीअरेंज कर लीजिए, x upon twenty total time निकालना है हमें x upon thirty. Total time कैसे निकालेंगे, फाइव एक्स, क्योंकि आपके पास यहाँ पे जो टू एक्स है, ओके, एक एक्स हो गया, टोटल आपके पास five x upon sixty. So इसको रीअरेंज करेंगे, so this will be equal to five x upon sixty is equal to x upon twelve. Okay, तो इसको रीअरेंज करेंगे तो एक्स अपॉन ट्वेल्व हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा। इससे ये हमारे पास इसी इक्वेशन से आया है, ओके, इसी इक्वेशन से। सो एक्स की वैल्यू या time taken x upon twelve हमारे पास आ जाएगा। इसका आप एलसीएम ले लीजिएगा। सो एवरेज स्पीड है जो हमारे पास बनेगी वो बनेगी टोटल टाइम या total distance upon total time. Total time इतना हमने अभी निकाला है, एक्स की वैल्यू थर्टी सिक्स। सेवेंटी एट है हमारे पास। Heavy and light body are drop from the tower which will reach the ground first. तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वजह से दोनों एक ही टाइम में नीचे आएंगी। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास a parachute drop freely an aeroplane. एक पैराशूट है जो कि, अ, जैसे कि या पैराशूटिस्ट, ओके, जो इन्होंने जंप किया है, स्काई डाइवर जिन्हें हम कहते हैं, तो उन्होंने क्या है कि टेन सेकेंड के बाद जो है पैराशूट ओपन किया है। Then he decay with net retarded retardation of 2.5 metre per second and out of the plane of height of 2495 metre and gravitational या acceleration due to gravity, his velocity on reaching the ground will be. तो इसको काफ़ी लंबा क्वेश्चन है ये भी, इसको भी हम नेक्स्ट टाइम स्टडी करेंगे जब थ्योरेटिकल पोर्शन आएगा। नेक्स्ट है हमारे पास two bomb at rest explode into two equal pieces. The angle between the velocity vector at which the two pieces fly out of will be. तो यहाँ पे राइट आंसर होगा पाई। ओके, दोनों के बीच में जो वेक्टर होगा वो होगा 180 का। In a beaker water and nail sinked but coin of the same mass floated, why? कि जो आपके पास नेल है एंड वाटर में वो सिंक हो रही है, बट जो कॉइन है वो वहाँ पे फ्लोट कर रहा है, इसका क्या रीज़न है? तो आप अभी हमने थ्योरी नहीं पढ़ी है, जब आप सरफेस टेंशन के बारे में पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि कोई भी चीज़ तैरती क्यों है, जब वो अपने वेट के अकॉर्डिंग किसी भी सब्सटेंस को वहाँ से डिस्प्लेस करती है, वाटर को डिस्प्लेस करती है। So density of iron nail is more, ये भी सही है। Density of cork is less, ये भी सही है आपके पास। Buoyant force is acting on nail is less than gravitation force, ये भी सही है। तो सारी स्टेटमेंट आपके पास यहाँ पे सही है। नेक्स्ट आपके पास आपको यहाँ पे टॉर्क निकालना है। तो टॉर्क का फार्मूला हमारे पास होता है F into R sine of theta. तो यहाँ पे एंगल का कोई काम नहीं है, आपको केवल are and F का कोऑर्डिनेट चाहिए। तो एफ हमारे पास प्रेजेंट है, आर हमारे पास one two and two minus two है। तो यहाँ पे इसको आप one I and plus two J minus two K, okay, and इसका क्रॉस प्रोडक्ट निकालेंगे। सो आपके पास यहाँ पे राइट आंसर इसका आ जाएगा। सो यहाँ पे जो राइट आंसर हमारे पास बनेगा वो बनेगा okay option number, sorry not option number A. Next हमारे पास an earth satellite is moving around the earth in circular orbital, which of the following is conserve. तो हमारे पास जो है एंगुलर मोमेंटम है वो कंजर्व रहता है। Which of the following graph represent the correct variation of pressure with depth below the surface of the ocean. तो this is the right answer. यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि फ़ारेनहाइट एंड जो सेल्सियस स्केल है एट कौन से टेम्परेचर के ऊपर वो इक्वल होते हैं, तो माइनस फोर्टी के ऊपर वो आपके पास इक्वल हो जाते हैं। When gas is in vessel expand its internal energy decreases the process involving. तो अगर इंटरनल एनर्जी कम हो रही है, जब गैस जो है एक्सपेंड कर रही है, it mean उसका जो वॉल्यूम है वो भी आपके पास इंक्रीज हो रहा होगा, तो वो आपके पास एक एडियाबैटिक प्रोसेस है। Okay, and oxygen and hydrogen are at same temperature T. The ratio of mean kinetic energy of oxygen molecule to that of hydrogen molecule is. So energy जो है आपके पास four is to one ratio में आपके पास होगी। सॉरी थोड़ा सा यहाँ पे one is to one ratio में आपके पास होगी। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास metallic hollow sphere filled with water having a small hole at the bottom is used as the bob of simple pendulum. The time period of such a pendulum is. तो वहाँ पे क्या होगा आपके पास कि जो टाइम पीरियड है उसके ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा।
Alternating current can not be measure by D C ammeter because जो अल्टरनेटिंग करंट है वो उसे हम डीसी के साथ मेज़र नहीं कर सकते हैं। इसका रीज़न है average value of current AC over complete circuit is zero. Okay, next हमारे पास hundred joule of heat is produce per second in a resistor of four ohm. The potential difference at the end of the resistance will be, तो जो यहाँ पे राइट आंसर होगा वो होगा ट्वेंटी वोल्ट। ओके गाइस, थोड़ा सा ना प्रॉब्लम है जिसकी वजह से मैं क्वेश्चन को इलेबोरेट नहीं कर पा रहा हूँ, तो जल्दी ही जब हम थ्योरेटिकल पोर्शन करेंगे तो उसमें उसको कवर कर लेंगे। ओके, और आप देख सकते हैं मैथ्स को भी काफ़ी ज़्यादा टाइम यहाँ पे लगेगा। सो हम यहाँ पे जीके सेक्शन को कवर कर लेते हैं। हाँ, बाकी जो भी बच जाता है, जो भी कैलकुलेशन पोर्शन होगा वो हम आपके लिए नेक्स्ट वीडियो में अवेलेबल करवा देंगे। सो फर्स्ट है हमारे पास which Veda is known as Veda of belonging in India, तो वो कौन सा है हमारे पास, वो है सामवेद। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास in Buddhism religion after the enlightenment where the Mahatma Buddha deliver his first sermon, यानी जब उन्होंने फर्स्ट टाइम ज्ञान दिया था तो उसे क्या कहा गया था, ये कहाँ पे दिया था, सारनाथ में। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास Dada Saheb Phalke award is given for outstanding contribution in the. So Dada Saheb Phalke आपको पता है सिनेमा जगत के फादर इन्हें कहा जाता था। In India who adopted English as a medium of education, तो हमारे पास जो फर्स्ट कमीशन आया था हाँ, जिसमें लॉर्ड विलियम बेंटिक ने इसके लिए सिफारिश की थी। In slave dynasty which ruler adopt blood versus blood, iron and unity, तो इसे हम लौह की रणनीति भी कहते हैं। तो ये जो है स्पेशली बलबन के द्वारा अपनाई गई थी। In Mughal which empire establish Din e Ilahi, तो ये आपके पास बाबर के द्वारा बनाया गया था। And where is the birth place of last guru of Sikh Guru Gobind Singh, तो गुरु गोविंद सिंह का जो बर्थ प्लेस था वो था Patna Sahib. And who was the first governor general of independence of India, so वो कौन थे आपके पास। सो यहाँ पे पूछा गया है कि who was the first governor general of independent India, यानी जब भारत आज़ाद हो गया था तो उस टाइम कौन थे, Chakravarti Rajagopalacharya. Okay, Lord Mountbatten उससे पहले थे।
नेक्स्ट है हमारे पास who establish Arya Samaj at Bombay. तो आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने की थी। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास the founder of Muslim League Mohammad Ali Jinnah when demand Pakistan as separate Muslim country. तो इन्होंने इसकी मांग जो की थी वो 1940 में की थी। Which metal was first use by the human? तो सबसे पहले ह्यूमन ने कॉपर का यूज़ किया था। Which god was worship by the people of Indus valley? तो वो पशुपति की पूजा करते थे। Who establish the four मत यानी religion centre in four corner of India? तो Shankaracharya. And which religious Sikh guru establish the city of Amritsar? So Guru Ramdas. And who was the first leader to declare Mahatma Gandhi as father of nation? तो Subhash Chandra Bose. And in which session tricolour was accepted as Indian national flag? So in Lahore Congress. And where is the capital of Assam state? तो असम स्टेट की जो कैपिटल है वो है हमारे पास Dispur. And where is the longest railway station is situated in India? Kharagpur. The news print paper is obtained from which in India? So A is the right answer. Okay, and Garba and Dandi are the main folk dance of which state? So Gujarat. Which planet is near to Earth in a solar system? So सबसे नज़दीक जो है वो है हमारे पास Venus. Which can not be the maximum producer of banana in world? तो India is the right answer. And the longest river in India is Ganga. And Kanha National Park is situated in which state? तो कान्हा नेशनल पार्क एमपी यानी मध्य प्रदेश में प्रेजेंट है। Which city is having maximum population in India? So Mumbai. Next है हमारे पास which among the following was the great centre of trade and commerce in India in the Gupta period? So B is the right answer. Okay, Tamralipti. And which state having maximum population of scheduled tribe in India? तो सबसे ज़्यादा कहाँ पे है? एमपी में है। In which article the directive principle of state policy are mention in constitution? So 35 to 51. And in which list the education subject mention in India या Indian constitution? So concurrent list. Which Prime Minister of India does not face the parliament? So Chaudhary Charan Singh. Okay, so यहाँ पे गाइज अभी मैथ सेक्शन बचता है एंड uh, जो फिजिक्स है उसके कुछ न्यूमेरिकल्स बचते हैं, तो इनको हम नेक्स्ट वीडियो में स्टडी करेंगे। ओके।